नमस्कार आप देख रहे हैं काल चुक्र मैं हूँ रश्मी और मेरे साथ है प्रश्ण कुंडले विश्य शग्य पंडित सूरेश पांडे जी पंडित जी सबसे पहले बहुत-बहुत स्वागत हैं क्या आपके शरीर में सूर्य अशब है क्या आपके घर में सूर्य अशुब है क्या आपकी कुंडली में सूर्य अशब है सूर्य नहीं है सही तो कैसे बिगड़ सकती है सेहत जाननी के लिए देखिए काल चक्र जी हाँ आज काल चक्र में पंडिट सुरेश पार्ने जी हम सभी को भगवान सूरे से जुड़ी बेहत युनीक और जरूरी जानकारिया देंगे कुंडली में बैठा अशुब सूरे हमाई सेहत और किस्मत दोनों को बिगार सकता है अशुब सूरे के अशुब प्रभावों को दूर करने के लिए और सेहत मंद बने रहने के लिए हम सभी को कौन से जरूरी उपाय करने चाहिए यही सब जानकारी आज पंडिट जी आपको देंगे तो चलिए अपनी चर्चा के शुरूवात करते हैं सबसे पहले पंडिट जी भनस unister को यह बदाए कि हमारे शास्त्रों में भगवान सूरी के बारे में क्या कुछ कहा ऐसे ही तो फूता ड्वा यूष्च्य प्राणस्च मुखा दगनी की रजायद एक तरह कहते हैं कि चंद्रमा मनसो जाता है चंद्रमा मन का का रख चक्षो सूर्य ओ जायत है और आखों का प्रत्रित सुर्य देव करते हैं और दूसरी तब महर सिपारासर क्या कहते हैं, वो कहते हैं सुक्रो सुक्रस्चर तथा नेत्रम चंद्रमा मनसस्त तथा, सुक्र जो है नेत्र का कारक है और सूर्य आत्मा का कारक है, आत्मा का कारक सूर्य अगर है तो आत्मा से बढ़ करके क्या है, इसलिए कि आत्मा तो हर सम परमातमा के संयोग में रहती है जीवातमा और आत्मा दोनों हमारे सरीर में हैं जैसे एकन ब्रिट्ष पर दोते बैठेवाैं एक टोता फल को कुतूर कुतूर खाने में भ्यस्तों गार द्व्यास्ता अवे उसको कहले देख रहा है कि देखो कितना विस्एब हो घे किसी में एकडम लिपता हुआ हूँ उसको तटास्त होकर करके देख रहा हो द्वासु परना सयुझा सखाया समानव रिच्छय परिशत सोजाते यह हमारें उपनिसत मायो कैं द्वासु परना सयुजा सखाया, समान बृच्छे परिशत सोजाते तो काम, क्रोध, मद, मोह, लोग, मत्सर, इर्षया, द्वेस में एक तोता उसी फल में आक्रिष्ट हुआ रहता है और दूसरा उसको अनमैस्क द्रिष्टी से देखता है और उस तोते की तरफ भी ये तोता नहीं देखता है जो विसे भोगों में आ सकता है उसी तरह से हमारी जो जीवात्मा है ये विसे भोगों में इतना रमी हुई है कि ये आत्मा की तरफ देखने का प्रयास ही नहीं करती है क्योंकि आत्मा का कारक सूर्य है और इसके बारे में हमारे सास्त्रों में कहा गया है प्रातरस्म रामिहृदि संस फूरदात्म तत्वम सच्चित सुखम परमहन सगतिम तुरियम यत सपने जागरसु सुप्तिम वैतिनित्यम तद ब्रम्हनिस कलम हम नचभूत संग मनुष्य नश्ठ होने वाला संघात नहीं है शरीर उसका नश्ठ होता है आत्मा नश्ठ नहीं होती है और आत्मा में इस्वर का हर्फ में वास होता है तो जब जीवात्मा परमात्मा का साक्षात कर लेती है तो यहीं जीमन की सबसे बड़ी स्रेष्ट उपलब्धी मानी जात आकास में सूर्य सबसे सक्तिसाली ग्रह है प्रिथवी से सूर्य की दूरी अठारा करोण किलो पंद्रा करोण किलो मीटर दूर है पंद्रा करोण किलो मीटर प्रिथवी से सूर्य की दूरी है और जब उसकी गर्मी इतना यहां महसूस होती है तो जहां से सूर्य है वहां की इस्थिती क्या होगी आप सोच सकते हैं रोग सास्त्र में सूर्य को रोगों का वाहक और रोगों का निवारक दोनों माना गया है सूर्य को गर्म और सुस्क प्रबिर्ति का माना गया है सूर्य कूर ग्रहों की स्रेणी में आता है पहले तो मैं अपने दर्सकों को यही बता दूँ कि ये जो 9 ग्रह हैं इनकी संग्या क्या है तो एक बात जान लिजे सूर्य और मंगल ये दो कूर ग्रह हैं और चंद्रमा, बुध, ब्रिहस्पति और सुक्र ये चार ग्रह सुभग्रह हैं सनी, राहू और केतू ये तीन ग्रह पापग्रह हैं तो अगर हम कहीं कहें कि कूर्ग्रह तो आप समझ जाईएगा सूर्य और मंगल के बात कर रहे हैं अगर हम कहें पापग्रह तो आप समझ लिजिएगा सनी, राहू, केतू की बात हो रही है और अगर हम कहें सुभग्रह तो और सुक्र की बात हो रही है यह आपका कंसेप्ट क्लियर रहना चाहिए क्योंकि मुझे पता है आप बहुत ध्यान से देखते हैं और इन चीजों को नोट भी करते हैं तो कहीं आपके ज्यान में खरल ना पड़े इसलिए ये बात बताना में जरूरी समझ रहा हूं सूर्य कुरूर ब्रहों की सेनी में भी आता है सूर्य अच्छा और मजबूत सरीर देता है जिस भी आदमी की लंबाई ज्यादा होगी उसके कुंडली में सूर्य जरूर अच्छा होगा और मानों की जो रीड की हड़ी है जिसको बैकबोन कहते हैं ये मुख्य रूप से सूर् खराब होता है उनकी वीड की हड़ी में कम उम्र में भी समस्याएं पैदा हो जाती है और पिंगला नाड़ी पिंगला नाड़ी किसको कहते हैं बहुत बार मैंने बताया है एक बार सुने दाहिनी नाक से जो स्वांस चलती है इसको कहते हैं पिंगला नाड़ी और बाई नाक स सांस जब चलती है तो इसके इसको कहते हैं गंगा और दाहिनी नाग से जब सांस चलती है तो इसको कहते हैं जमुना और जब दोनों एक सांस स्वांस चलती है तो इसको कहते हैं सरस्वती अब आप समझ गए होंगे, इडा, पिंगला, गंगा, जमुना, सरस्वति, तो पिंगला नाड़ी माने दाहिनी नाड़ी का प्रत्रेशित कौन करता है, सूर्य करते हैं, सूर्य को जीवन दाता और जीवन पालक कहा जाता है, मत से पुरान के अमसार, आरोग्यम भासकरा दिचक्षते, सूर्य अच्छा स्वास्थ प्रदान करने वाला है, ऐसा कहा गया है, और सूर्य नमसकार के भी अपने लाभ हैं, रिग्वेद के अमसार, उगते हुए सूर्य की पहली किरन, हिर्दैरोग, पीलिया, एन्मिया, और यहां तक कि रोमेटिक अथ्राइटिस को भी ठीक करने की छमता रखता है, लेकिन उगते हुए सूर्य की किरने अगर सरीर पर पड़ें तो, इसी प्रकार से अथरोवेद में भी सूर्य की इन किरनों को हिर्दै से सम्मंधित बीमारियों और एन्मिया जैसे रोगों से ग्रस्त बैक्ती के लिए बहुत लाभकारी मा अगया है, सनातन धर्म के अनुसार, अब ये मत कहिएगा कि पंडी जी सूर्य तो एक जगा हिस्थिर है और आप कह रहे हैं कि सूर्य घोड़े पर चल रहा है, भई मेरे धर्म की माननता है न, वो बात मैं आपसे कह रहा हूं, माननता हमारे धर्म की ये है कि सूर्य अपने स शात घोड़े वाले रत पर सवार होकर आकास में पूरव से उद्य होकर पस्चिम की ओर गमन करते हैं। सूर्य रत के ये सात घोड़े इसकी सात प्रकार के किरनों के समान हैं। सूर्य आउसधी और पारिवारिक संबन्धों में पिता का कारक रहे, शरीर में हड़ी का कारक भी सूर्य है, अथरोवेद के नवे अध्याय में लगभक 22 बिमारियों का उल्लेख है, जो उगते सूर्य की किरिणों से ठीक हो सकती है, अथरोवेद में लिखा गया है कि सूर्य की किर्णों में रहना अम्रित के संसार में रहने के समान है रिगवेद में भी इस बारे में यही कहा गया है सूर्य की किर्णे प्राणियों को लबी आयू प्रदान करती है तो एक बात तो यह जान लीजिए कि जिसकी जर्म कुंडली में सूर्य अच्छा होगा वो निश्चित रूप से बहुत आत्मबली होगा आत्मबली का मतलब मैं ये कहना चाहता हूं कि उस ब्यक्ति के अंदर हीन भावना और नकारात्मक सोच अस्थान नहीं पासकती अब सूर्य अच्छा कहां होगा सिंह रासी में होगा तो अच्छा होगा मेश रासी में होगा तब अच्छा होगा तीसरे छट्वे और ग्यार्वे अस्थान में होगा तब अच्छा होगा बाकी जगह पर सूर्य अच्छा नहीं होता है तो शरीर में सूर्य का अस्थान कहा है आप ये भी जानना चाहते होंगे तो मैं बता रहा हूं आपको दाहिनी आख के उपर ये सूर्य का अस्थान है और नाभी पर भी सूर्य का अस्थान है क्योंकि नाभी पर मेस और ब्रिश्चिक रासी का अस्थान माना गया है और मेस र आसी में रहता है तो ऐसे व्यक्ति का डाइजेशन हाजमा सकती बहुत अच्छी होती है ऐसा आदमी चाहे जितना भोजन करें लेकिन बहुत थोड़ा सा मल करता है बाकि सारा अन शरीर में जल करके भस्म हो जाता है और दाहिनी आख अर्थात सिंहरासी में सूर्य होने पर ऐस आदमी बहुत बढ़ियां धंग से किसी क्रिया को संपन्न करने की महारत रखता है जो काम ऐसा ब्यक्ति करेगा कम समय में और बहुत निपूर्टा के सांथ करेगा उस पर कोई उंगली नहीं उठा सकता तो इसलिए सूर्य के दोनों अस्थान है अब आप कहेंगे सूर्य का समारा रहता है तो सबसे खराप करता है तो सूर्य अगर हिरदय परिस पार्क करे माने तुला रासी में अगर सूर्य आ जाए तो क्या होगा सिने में जलन होगी ACDT की समस्या होगी, बेचाइनी होगी, घवराहत होगी, तुलारासी का सूर्य होगा, तो चेहरे पर कांती नहीं रहेगी, हर समय आप मुर्जाये रहेंगे, तो ये सब बाते होती हैं. अब से थोड़ी ही देर में मैं आपको बताऊंगा, कि आपके घर का वास्तु अगर सूर्य के संतुलन में नहीं है, तो कैसे आपके परिवार में रोग बढ़ते हैं, और उनको ठीक करने का उपाय क्या है, ये बात जरूर ध्यान से आप देखिएगा, जैमा पंडिश जी आपने कुदी जिक्र किया, कि घर का वास्तु अगर सूर्य के संतुलन में नहीं हो, तो रोग का भी निवास हो जाता है, तो इसके लिए वास्तु उपाय क्या है, ये हमाई दर्शकों को बताईए, देखो ऐसा है, रस्मी, दाहिनी आख मैंने बता दिया, सीर बता दिया, मस्तिस्क बता दिया, हिरदय, खून, रक्त चाप, बुखार, पित जनित रोग और छै रोग, ये सब सूर्य के अधीन आते हैं, घर में उत्तर पूरो दिशा में पूजा घर बनाया जाए, और पूरग दिशा में इसान कोण में जो घर बनाया जाए, पूजा घर उसमें खिडकी जरूर हो, ताकि सुबह सूर्य की किरने पूजा घर में जरूर आए, और दक्षिन पस्चिम दिशा में भारी निर्मान कारे कराया जाए, साउथ वेस्ट जो है उसको उंचा रखा जाए, उसको भारी रखा जाए, और भारी सामान रखा जाए, दक्षि दिशा में खिडकी या दरवाजे दक्षिन की ओर नहीं होने चाहिए, पूरब की ओर होने चाहिए, ताकि सूर्य की किरने आपके कीचन में आए, ये परिवार के लिए स्वास्टकारक है, पूजा कक्ष का उत्तर पूरु दिशा में होना सेहत के दिरिश्ट कोण से बहुत फाइदेमन्द है शूर्य अस्त या पस्चिम निशा से अस्त होता है इसलिए वास्तु में डक्षिन पस्चिम निशा में खिड की दर्वाजे बनवाना निसेद है जिससे घर में सूर्य की इंफ्रा रेड किरनों का प्रवेस नहुं सीड़ी बनाने के लिए वास्तु सास्तर में कहा गया है कि सीड़ी हर्स में क्लाकवाई चल ली चाहिए और सीड़ी या तो दक्षिन दिशा में होनी चाहिए या तो पस्चिम निशा में होनी चाहिए इसके कहने का आश्य क्या है पूरब दिशा में क्यो नहीं होनी चाहिए उत्तर दिसा में क्यों नहीं होनी चाहिए सीधी इसके पीछे क्या लाजिक है इसके पीछे लाजिक ये है कि जब आपकी सीधी दक्षिन दिसा में होगी तो आप जब सीधी पर चढ़ेंगे तो जहां पहली तरफ मूरेंगे दाहिनी तरफ मूरेंगे दाहिनी तरफ मूर करके जब आप सीधी पर से ऊपर खड़े होंगे तो सूर्य जिधर से उदय होता है उधर ही आपका मुह रहेगा सूर्य के उदय की तरफ आपका मुह रहेगा और जहां से आपने सीधी से चढ़ना सुरू किया है वहां से सूर्य के उदय होने की दिशा से ही आपने चढ़ना सुरू किया है क्योंकि जब सूर्य उदय होता है तो उसका गमन पस्चिम दिशा की ओर होता है तो अर्थात आप हर समय प्रकृति के साथ संतुलन में है और यही अगर पूरवदिशा की सीड़ी है तो आप ऊबते हुए सूरी की तरह मुह करके तो चढ़ रहे हैं लेकिन जब ऊतरेंगे तो आपका मुह पश्चिम में रहेगा अस्थ होते हुए सूरी की दिशा में आपका मुह होगा जो वास्तू की लिहान क्या रखते हैं वर्षा रितू में इसलिए हमारे सरीर में सुस्ति, ठकान और भारीपन रहता है, आलत से रहता है, अब दूसरी बात बताना चाहूँगा, आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी कुंडली में सूर्य असुभ है, आपको कैसे पता चलेगा सूर्य आपके सरीर और आपके मन पर अ तो पंडी जी अप लगे हां तो बताई दीजिए हमाई दर्शकों को कि उन्हें पता कैसे लगेगा कि उनकी कुंडली में चुर्य है अशुब है या फिर शुब है और इसका किस तरह से हमारे शारिरिक अमदब शरीर पर प्रभाव पढ़ रहा है मन मस्टस्त को पर जो है उसका अपना एक सुरूप है अपना एक सुभाव है पता चल जाता है अगर सूर्य कुंडली में अच्छा नहीं है तो ब्यक्ति के सूजबूज में कमी आएगी और ऐसे लोगों का आत्मबल बहुत कमजोर होता है ऐसे लोग छोटी छोटी परिसानियों में रायते की तरह पेल जाते हैं और एक दम असक्त हो जाते हैं मस्तिष्ख का जो बाया भाग है और सरीब का जो दाहिना भाग है यह सुर्य से प्रभावित होता है सूर्य के असुव होने पर शरीर में अकड़न आ सकती है। रोमेर्टिक अथ्राइटिस जिनको भी होता है, उनकी कुंडली उठा के देख लीजे, उनका सूर्य बहुत असुव होगा। सूर्य असुव हो, तो मुह में बार-बार थूख अपने आप बनने लगता है। अगर थूख जादा बनना सुरू हो जाए, तो समझ लीजेगा कि आपका सूर्य कमजोर है। सूर्य किसी भी प्रकार के हिर्दय रोग को दे सकता है। अगर आपके कुंडली में सूर्य बूत की यूती है, तो जब भी सूर्य बूत की दसा अंतर दसा आएगी, तो हिर्दय रोग से जुड़ी कुछ ले-कुछ समस्याएं जरूर उत्पन होंगी। असुप सूर्य के कारण मुह और दांत के भी रोग हो सकते हैं। बार-बार बेहोस होने की तकलीब भी सूर्य के असुप होने के कारण ही होता है। सिर का दर्द भी कमजोर सूर्य के कारण होता है। सूर्य का कुणली में ठीक न हो तो आत्मविश्वास की बिलकुल कमी हो जाती है। मैंने देखा है कि जो लड़के एक्जामिनेशन में दस नंबर लेकर के आते हैं, वही लड़के घर पे आके जब पेपर करते हैं तो सौ में सौ नंबर लेकर हैं। अब जब तनाव रहित होकर उसी पेपर को देखते हैं तो सब सही कर लेते हैं। ये सूर्य का ही कमाल है, जिनकी कुंडली में सूर्य नीच का, अस्त का, राहू के सांथ पूरित होगा, पापक ग्रहों से द्रिष्ट होगा, ऐसे विद्यार्थी के मन में इग्जामों फोबिया का आना स्वाभाविक है। और ऐसे माता-पिता को चाहिए कि अपने बच्चे को बच्पन से ही सूर्य को अर्ग देने के लिए प्रेरित करें और गायत्त्री मंत्र बोलने की प्रेरिना दें। अगर कोई बच्चा 24 बार गायत्त्री मंत्र बच्पन से ही बोल रहा है, तो सूर्य उसके कुंडली में चाहे जितना खराब होगा, लेकिन कभी उसे एक्जामू फोबिया की बिमारी नहीं होगी। क्योंकि गायत्त्री मंत्र की ब्याहिर्तियां सातो चक्रों को एक्टिवेट करती हैं। कि शूर्य को एक्टिवेट करने की च्हामता रखती हैं। इसलिए मैं अपने सभी दर्शकों से कहना चाहूंगा, कि सूर्य को मजбूत रखना यह बहुत जरूरी है और सूर्य को मजबूत रखने के लिए सूर्य को अर्ग देना, गायत्तिरी मंतर का पाठ करना, गायत्तिरी मंतर का जब करना, पिता का सम्मान करना और सत्य बोलने की आदत डालना ये सब चीजे जरूर करनी चाहिए लेकिन अब इसके अलामा अगर कुंडली में कि इसी राशी में सूर्य के होने से आपके सरी पर क्या प्रभाव पड़ता है आप सेहत मंद रहते हैं या रोगी यह सब भी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा जरा ध्यान से टापिक सुनियेगा तो इसी के साथ इस बीच हमारे साथ चुड़ गई है जहारकन की राजधारी राची से एक कॉलर काल चक्र की दर्शक संगीता संगीता बहुत बहुत स्वागत है आपका काल चक्र में आप अपना सवाल पूछे सदाव सुकीर हो बिटा पंडी जी मेरा तीनी कर्षन है एक बच्चे के बारे में है उनका नाम सीवांस है उसका जनम 11 मैं 2018 को दिन सिकुरवार को नौबज के आठ में हुआ है उसका पंडी जी लेक्ट पैर में और दूब बड़ा तल्वे में तील है उसको कुई दिक्कत नहीं है और वो बहुत प्रदी इन जाने है और सगेंड कोश्चिन मेरे पती कि बारे में उनका जनम 15 अगस्त इंटी एटी नाइन को मंगलवार को सुवा चार वजे सुमझ हुआ है उनका बीज में अच्छा से नहीं चल रहा पंडी जी वो बहुत ही पर सांग है और वो प्रशने है साथ नौवंबर 1991 दिन द्रस्पत्वार मेरा जनम हुआ पंडी जी सरी से बहुत है में हैं हमको आंग से बिल्कुल भी ने दिखता है थोड़ा में दिखता है अगर चस्मा उतार जेते तो बिल्कुल नहीं लगता है तो पूजा पार्ट में मन नहीं लगता है इसके लिए हमको उपाय बताई कि हम कौन से हफ्ता में एक दिन फास्टिंग करें तांकि हम अच्छा से रहें और अपने पतिक साथ अच्छा से रहें मैं सबसे पहले आपके पुत्र के बारे में बताना चाहूंगा आपके पुत्रभाव का स्वामी बुध है और जो इसके बाये कान के पास तील या लक्षन के निसान है इससे आपको कोई डरने की बात नहीं है लेकिन आपको एक उपाय करना चाहिए सनी वार के दिन थोड़ा सा काला कपड़ा नया लेना चाहिए और थोड़े से काले तिल लेना चाहिए बच्चे को पूरब मुह करके बैठा देना चाहिए और काले तिल से जहां जहां तिल का निसान है साथ वार काला तिल का असपर्स कराके काले कपड़े पे तिल रख दे के लिए दाहिनी तरफ का तिल असुत होता है उससे मतलब की जो है उसको निजात मिल जाएगी दूसरी बात जहां तक तुमने अपने पती के रोजगार के लिए प्रस्टन पूछा है उसके बारे में बताना चाहूंगा कि देखो तुम्हारे पती भाव का स्वामी बुद्ध और उससे आजीविका अभाव का स्वामी ब्रहस्पती है पंचम नौम की स्थिती है मेहनत देखो ये पूरा करते हैं और बहुत मतलब की ये सुल्शे हुए बैक्ती भी है इसमें कोई कमी नहीं है लेकिन पूजी के अभाव के कारण इनका ब्योसाय सही धंग से गती नहीं पकड़ पा रहा है इसमें आप थोड़ी सी मदद कर सकती हैं मदद ये कर सकती है कि आप कह रही हैं पूजा पाठ में मन नहीं लगता है मन तो किसी का नहीं लगता है मन तो मेरा भी नहीं लगता लेकिन मन को लगाना पड़ता है मन चाहे कहीं भाग के जाए लेकिन आप पूजा करूं ऐसको किसि का मन हो नहीं सकता है कि मन खूंब कहे पूजा करो पूजा करो और मन एकदम संतुलित रहे ये बिसयी मन कभी पर रूक है इसको जबरदियस ति साधना पड़ता है इसलिए तुम univers, 12 मंत्रों का सुलह बार सुबह 16 बार साम पाठ करना सुरू करो मैं पूरे दावे के सांथ कहता हूं तुम्हारे पती के जीवन में चार चांद लग जाएगा और जहां तक तुम्हारे नित्रदोस का सवाल है तो उसके बारे में तुम्हें बताना चाहूंगा कि नित्य प्राता काल सूर्य को जल देने के बाद एक उसी बिद्या का एक पाथ आता है चाक्षूसोप निसद में ओम चक्षू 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 तेजा इस्थिरोभवा तो ये पाथ आपको नित्यकर्म पूजा प्रकास की एक किताब आती है गीता प्रेस की उसमें मिल जाएगा 301 पेच पर उसका बारह बार सुबह पाथ करक और थोड़ा सा तांबे के लुटिया में जल रख करके उसी लुटिया के जल से अपनी आखों को धोलिया करो अगर ये उपाए 6 महीने कर लोगी तो आख के रोग में आपको चमतकारिक लाब दिखाई देगा और आप आख के रोग से बाहर निकलाओगी जैमाबिन दिवास तो आज काल चक्र में पंडित सुरेश पांडिजी आपको भगवान सूरे से जुड़ी बेहत खास और जरूरी जानकारियां दे रहे हैं तो अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं हम बात करते हैं सूरे और व्राशियों की तो पंडिजी अगर सूरे मेश या व्रिशव रिता है या फिर विमार Corn進 we are the same है जिसी बात तो यह है के सूरे की इशीति का पता तो तभी चलता है की सूरे किस राशी में है या किस नवान्स में थीक है यह बात तो तभी पता चलेगी जैसे means-reasi में सूर्य उच्चका होता है means-reasi और सूर्य दोनों ही अक्ति अगनी तत्व प्रधान है means-reasi वालों के सरीर में सूर्य के प्रभाव के कारण रोगों से लडने की विशेष सक्थी होती है लेकिन मेश रासी वालों को आखों से सम्मंदित दिक्कत भी होने की संभावना होती है ये तब ज़्यादा होती है जब सूर्य सुक्र के सांद दूतिय द्वादस में बैठ जाते हैं तो ऐसे बच्चों को पांच साल की उमर में ही चस्मा लग जाता है मेश रासी वालों को चस्मा जल्दी लगता है कुंडली में ब्रिसव रासी का सूर्य भी मजबूत शरीर देता है लेकिन सूर्य अगर पीडित है सनी राहु केतु से तो ऐसे लोगों को मिर्गी, हिर्दै रोग, हिस्टीरिया होने की संभावना बढ़ जाती है तो ब्रिसव रासी का सूर्य अगर पापक ग्रहों से पीडित होगा तो ये रोग हो सकते है तो कहने का आसर ये है कि बारह रासियों में बैठा हुआ सूर्य क्या करता है इस ब्रिसव पर हम आपसे बात कर रहे हैं और अगर आप अपनी भी कुंडली देखेंगे और आपके कुंडली के किस नंबर में सूर्य बैठा हुआ है तो आप अपने जीवन का भी मेलापक करेंगे तो काफी हद तक चीज़ें आपको समझ में आएंगी जै माविन दिवास्न तो कुंडली में मिथुन या कर्क राशी में खराब सूर्य स्थत हो तो इसके किस तरह के परिणाम हो सकते हैं जान लेते हैं पंडी जी से तो पंडी जी बताइए कि इन राशियों पर अगर खराब सूर्य का प्रभाव हो तो फिर किस तरह की बीमार्या ही ने हो सकती है देखो मिथुन राशी जो है ये बूत की राशी है कुंडली में अगर मिथुन राशी में सूर्य इस्थित होगा और पीडित होगा पीडित का मतलब सनी की दृष्टी हो या राहु की दृष्टी हो या राहु के तू सनी के सांथ हो तो ऐसे लोगों को ब्लड से रिलेटेड प्रावलम, फेफणों से रिलेटेड प्रावलम और असनायू विकार नस्मों में खिचाव की इस्थित्यूत्पन होती है। तो टीवी भी हो सकता है। जिसके दोनों ग्रह अस्थान परिवर्तन कर लें। जिसके दोनों ग्रह अस्थान परिवर्तन कर लें। सूर्य के घर में चंद्रमा, चंद्रमा के घर में सूर्य है। ऐसा व्यक्ति इतना प्रतिभा साली होता है। कि वो चाहे जितनी बड़ी चुनवती उसके सामने आ जाए। उसे इतने पेसेंस के साथ वो हैंडल करेगा। कि उसके लिए वो चुनवती मनो रंजन बन जाएगी और सफलता जरूर मिलेगी जैमा बिन दिवासनी। तो कुंडली में सेंग या कन्या राशी में ही आशुप सूर्य हो तो व्यक्ति को किस तर की परिशानिया हो सकते ही। पंडित जी इन दो राश्यों के बारे में बताये जैसे आपने पहले की राश्यों के बारे में बताया। तो इन्हें किस तरह के रोग हो सकते हैं और भगवान सूर्य की ऐसे ही बुरे प्रभाव उसे बचने के लिए उन्हें कौन से उपाय करने चाहिए। देखो सिंहरासी तो सूर्य की रासी ही है। और सिंहरासी में सूर्य तभी बुरा प्रभाव देगा। जब उसके उपर सनी की पूरी द्रिष्टी हो जाए या राहु केतू से यूत्त हो जाए। अन्यथा तो कुछ बुरा परिणाम देगा ही नहीं। और कुंडली में सिंहरासी में सूर्य हो और ब्रिहस्पती छठे भाव में बैट करके सूर्य को देखता हो तो निश्चित रूप से ऐसे आदमी को मुटापा की विमारी होती है। सूर्य पर सनी की द्रिष्टी हो तो ऐसे बैक्ती को हिर्दय रोग की भी सम्हावना होती है। ऐसे लोगों को कम से कम तीन किलोमीटर रोज पैदल चलना चाहिए। सिंहरासी में सूर्य हो तो रोग जीतनी जल्दी होते हैं, उतनी जल्दी ठीक भी हो जाते हैं। और सिंहरासी के सूर्य का सबसे बड़ा परिणाम ये है कि ये लोग बिना आलत से किये अपने जिम्मेदारी में आये हुए काम को तुरंत परिणाम तक पहुंचा लेते हैं। ये लोग कभी काम को पेंडिंग नहीं छोड़ते हैं। या अगर सूर्य पीड़ित हो जाएगा सिंहरासी में या नीच के नमांस में हो जाएगा। मतलब तुला के नमांस में हो जाए भले अपने घर में हो। तो ऐसे आदमे का सुभाव चिरचिरा हो जाएगा। ऐसे लोगों का डाइजेशन पाचन तंत्र कमजोर हो जाएगा नित्र रोग की संभावना हो जाएगी तब कुछ खराबी हो सकती है जै माबिन दिवास में कि कटीव गश्च तुनली में तुला राशी याव रिष्चिक राशी पर खराब सूरे का प्रभाव होता है तो व्यक्ति को किस तरन की परिशानले हो सकते यह भी हम जेन लेटे पांडिट जी से इन दो राशीयों पधिया भ्रभाब डाल रहा है खरब सूर्या देखो तूला रासी जो इस सूर्य की निच रासी बच दीगरी तक अगर सूर्य होगे तो टो यह निचांसक में माना जाइगा। दस डीगरी से ऊपर चला जाएगा तो लुटन असर नहीं होगा। हमारे सास्त्रों में, जातक पार्यात में और ज्योंतिस के तमाम मुर्धन्य सास्त्रों में लिखा हुआ है कि सूर्य अगर पूर्ण रूपें 10 डिग्री पर हो और तुलारासी के 10 डिग्री पर हो तो चाहे राजकुल में भी कोई उत्पन हुआ हो उसे भी भिच्छा मांग क करके ही मरना पड़ेगा क्योंकि यह सारे ग्रहों का राजयोग भंग कर देता है अकेला सूरिय यह संयोग बनता है साल में लेकिन 10-5 मिनट के लिए बनता है इससे जादे के लिए नहीं बनता है उस 10-5 मिनट में पैदा हुए जो लोग होते हैं उन्हें पूरे जीवन दुख करणा पड़ता है 26-27-28 इपने टीन तारीखों में कभी भी यह समय आता है 2728 नमबबर इन्हीं तीन तिथियों में यह में आता है तो अगर इन ही रासियों में सूर्य है तो पेसाफ से सम्मंधित समस्या होती है, कीदनी पर बूरा प्रभाव पड़ता है, डाइबिटीज, कमर के दर्द की तकलीप भी हो सकती है, इसी तरह से कुंदली में अगर ब्रिश्चिक रासि का सूर्य हो तो व्यक्ति में रोगों से लड़ने की सकती बहुत होती है, लेकिन सूर्य अगर कमजोर हो तो हिरदैरों, पितरों, गले में तकलीप या मुत्र से सम्मंधित रोग होने की संभावना बढ़ जाती है, जैमा बिन दिवासनी, तो कुंदली में धनू राशी या मकर राशी का खराब सूर्य हो तो व्यक धनू राशी ये मनुष्य के स्वाधिस्थान चक्र पर माना गया है, और मकर राशी मूलाधार चकर पर मानी गई है, धनू का सूर्य अगर स्वाधिस्थान चकर अर्था धनू राशी पर होगा, तो ऐसे लोगों को पेसाब में जलन होगी, जननांग से संबंधित रोग होंगे, असनायू विकार होगा, स्वास लेने में तकलीफ होगी, आकस्मिक दुर्घटना होगी, चोड़ चपेड लगने की संभावना बनेगी, और प्राया ब्यक्ति बीमार रहेगा, इसी तरह से कुंडली में अगर आठ्वे भाव में धनू रासी का सूर्य है, और पापक ग्रहों से द्रिष्ट या यूत है, तो इस्थिती बहुत गंभीर हो सकती है, मकार रासी का स्वामी सनी है, अब हम मुलाधार चक्र की बात कर रहे हैं, सूर्य और सनी भले ही पुता पुत्र हैं, लेकिन आपस में ये सतुर्ता रखते हैं, तो कुंडली में अगर मकर रासी का सूर्य असू विष्थिति में है तो यह सरीर को कम्जोर कर देता है रोगों से लडने की छम्ता कम हो जाती है जोडों में दर्द मांसिक रोगों से बेक्टी परिसान हो सकता है लेकिन यही सूर्य दिसुभग रहो के सांथ हो जाए या लग आपके सवाल पंडिटी से पूछे आपकी आवाज आपना प्रश्ण पूछे प्रणाम थे लगा रहा हूं लगा रहा हूं लागा थे दिनेश मेरा देट ऑप बरते देट नाइन चिन श्क्सक्ति अगर फिर से अपना पर देट बताईए अगर नाइन ऑगर्स नाइनटीन सिस्टी अच्छा ठीक है बताईए क्या जाना करते हैं अभी मेरा बविश्या में कुछ है नहीं अभी में काम दंदा भी कुछ है ने और मैं एलेक्टिट का काम करता हूं वह भी नहीं चल रहा है या मैं टेक्टी चलाओ क्या आपके अधार पर आपके दूतिय भाव का स्वामी मंगल और सप्तम भाव का स्वामी बुद्ध दोनों की दूतिय द्वादा सिस्थिती है अब आप 64 साल के हो रहे हैं और इस समय जो आपने प्रस्ण किया है केटू की महादसा में सनी की अंतरदसा में बिल्कुल आजीविक्या का साधन चीन हो चुका है अगर आप चाहते हैं कभी अपने सेस जीवन में आप सुख पूर्वक जीवन बतीत करें तो मैं आपको एक सुझाओ देना चाहूंगा कि आपको हर मंगलवार के दिन सौ पाठ हनुवान चालीशा के करने चाहिए और किसी हनुवान मंदिर में बैठ कर करने चाहिए जब तक पाठ करें तब तक दिया जलना चाहिए और हनुवान जी को चाहे पांच ही लड़ू सही लड़ू और तुलसी के पत्ते का भोग लगाना चाहिए यह उपाय अगर आप साथ मंगलवार कर लेंगे तो आप जो अभी आजीविका के लिए बिल्कुल परिसान है उसमें आपको चमतकारिक सुधार दिखाई देगा इसमें कोई संद्य नहीं है जैमाबिन लिवास में भोपाल से दीपा भी हमाय साथ जुड़ गई है फोन लाइन पर दीपा बहुत-बहुत स्वागत है आपका आप अपने सवाल पूछे पंडी जी मेरा प्रश्म है मेरे बेटे की जन्म के जी एक प्रश्म महीं 2010 जन्म स्थान भोपाल बारा बच्चि पचास नग्च चया यह मंगली हो और दूसरा प्रश्म मेरा यह है दो साल पहले हमने एक मकान बनाया है क्या हम उपर वास्तु के हिसाब से निर्मार करवाथ उसमें रह सकते हैं अभी हमने उसे रेंट पर दिया है आप कहते हैं कि बहुत भागिशाली होते हैं वो लोग जिने अच्छे किरायदार मिलते हैं पंदी जी मेरे किरायदार बहुत अच्छे हैं और क्या उसमें रह सकते हैं वो मकान मेरे पती के नाम पे है बयासी जा उन्हीं से बयासी जन्म जन्म दीपा देखो ऐसा है तुमने अपने बेटे के बारे में जो प्रस्न पूछा है तो बता दूख तुम्हारा बेटा और दूसरी बात यह है कि जो मकान के बारे में पूछ रही हो तो अगर घर में जाना बहुत जरूरी है तो जरूर जाना चाहिए और घर में रहना चाहिए पती के नाम से घर है तब भी रहना चाहिए अपने नाम से घर है तब भी रहना चाहिए उसका अच्छे से ग्रह प् भागय साली है जीवन में अगर अच्छे लोगों से आपकी मुलाकात होती है तो निश्चित रूप से आपके उपर इस्वर की किरपा है और पता लगा कि जलते हुए बेवज़ा दुस्टों का सामना करना पड़ जाए तो पूरी जिंदगी नरक हो जाती है तो बरु भल बा सब्सक्राइब जाए तो चलिए बात कर लेते हैं जल्दी से कुंब और मीन राषिवालों की否 Kindle मी को वामीन राषिवे सूरे अगर अशुच प्रभाव भाह पादट जी तो ऐसे लोगों को कौन-कौन से बीमारिया परेशान कर सकती है देखे ऐसा है मैंने सूरू में ही कारत्र में बताया कि सूर्य मेसरासी में या सिंहरासी में या तीसरे छठ्वें और इज्ञारवे भाव में सुफल देता है बाकी जगों पर सूर्य प्रायख खराप फल ही देता है लेकिन हाँ अगर नीच रासी का सूर्य हो और उच्च के नवांस में हो तब भी सूर्य अच्छा फल देता है यह प्रैक्टिकली देखा गया है कुंडली में कुम्भरासी का सूर्य हो तो सनी से जुड़े रोग होने की सम्भावना बढ़ जाती है जैसे शरीर में दर्द का होना, हिर्दय रोग, आँखों से जुड़ी समस्या, मांसिक रोग, रक्त सम्मंधि रोग यह सब कुम्भरासी का सूर्य देता है और मीन रासी का सूर्य अगर हो तो शरीर को दुरवल बनाता है डाइजेशन और ब्लड से सम्मंधि रोग परिसान करते है तो निश्चित रूप से आप एक बार अच्छी तरह से जान लिजिए कि यदि आप सूर्य को ठीक करना चाहते हैं और अपने मन के अनकूल करना चाहते हैं तो आप यथा सम्मभ़ कोशिश करें कि सूरी ओदय के समय सोकर उठें अस्दान करें सूर्य को जल दें सूर्य को जल देने के बार कम से कम ओम घिरीसूर्यायनमा इस मंत्र का 108 बार जब जरूर करें और रविवर के दिन सरसों के तेल का उपियो कोई भी नहा करें ब्रह्मच्यरे का पालन सभी लोगों को करना चाहिए जितने लोग ग्रिहस्ता आश्रम में हैं उन्हें रविवार के दिन ब्रह्मच्यरे का पालन करना चाहिए सूर्य की अच्छी स्थिति को प्राप्त करने के लिए और किसी तरह का नान्वेज नहीं खाना चाहिए और रव कौन है तो पंजड़ जी आज के हमारे इमेल कुछ सवाल किये हैं सबसे पहले हम इनकी डीटेल्स जान लेते हैं इनका नाम है साहिल जन्मतिती है 25 मईई 1990 जन्म का समय है दोपहर के लुए इनका सवाल यह कि पिष्ली कुछ साल से इनकी नौकरी में स्थायत्व नहीं है यह तो यह खुद नहीं टिक पाते हैं या फिर और आगि नौकरी पर खत्रा मंद्रा रहा है आगे कैसा रहेगा ये प्रश्ण है इनका और दूसरा सवाल है कि इनकी बात को कोई गंभीरता से नहीं लेता है इसकी वज़ा क्या है देखे ऐसा है साहिल बगू आपका जन्म हुआ है सिंह लगन में और आपकी रासी ब्रिशव रासी है और ब्रिशव रासी में सूर्यव चंद्रमा दोनों एक सांथ है इसको कहते हैं अधम योग जोंति सास्तर में सूर्यव चंद्रमा एक सांथ हो तो इसको अधम योग कहते ह अधम योग में आदमी 100% का काम करता है तो 50% रिजल्ट आता है दूसरी बात आपके भागय अस्थान में सुक्र बुध बैठे हुए हैं आप यह संदे हच्छे ब्यक्ति हैं इसमें कोई दोराय नहीं लेकिन आपके भागय भाव का स्वामी मंगल वो आठवे घर में बैठा ह हुआ है वो आपको मांगलिक भी बना रहा है और आपका भागय भी क्रियासिल नहीं है आज जी विक्या भाव का स्वामी सुक्र अपने भाव से 12 भाव में है इसलिए नवकरी में अस्थाइत तो नहीं मिलता है इसका कारण है कि आपकी प्रतिभा जो है वो किसी को प्रभा करना चाहिए और हर समय अपने मन में पोजिट्व विचार रखना चाहिए अगर आप सकारात्म विचार रखेंगे और हर समय खुस रहने का चाहे ड्रामा ही करिए लेकिन खुस रहने का अगर आप प्रयास करेंगे तो लोग आपको गंभीरता से भी लेंगे और निश्चि आपके लिए ठीक नहीं है आपको चाहिए कि आप एक सुंदर सा बढ़िया तांबे का छल्ला दाहिने हाथ की अनामिक्या उंगली में रभी वार के दिन सुर्योदय के समय धारण कर लें इससे निश्चित रूप से आपको रहत मिलेगी जैमाबिन दिवासने इस पीच काल चकर की दर्शक जुड़ गई है भूपाल से साक्षी साक्षी बहुत-बहुत स्वागत है आपका काल चक्र में आप अपने सवाल पूछ सकते हैं पंडिटी से सदा मेरे दो बेटे हैं और मुझे उनकी भविश के बारे में नौक्री के बारे पूछना है बड़ा बेटा आठ जुलाई 2003 उसका जंद शाम पांच बच के चालिस में भूपाल में हुआ है उसका भविश और नौक्री क्या करेगा और दूतरा बेटा है चार मई दो याच में पांच वी को बज़ा है तो बारे में नौक्री सिस्वाल में इसका बीभविश और आप दो नौक्री और जान लिजिए आपके बड़े बेटे के भाव का स्वाविबध उस्था मिन मंगल बैटा हुआ आपके बड़े बेटे को अच्छी नवकरी मिलने के संभवना बन हुई है और management के चेटर में अगर यह नवकरी करें तो उस इनको बहुत अच्छी सफलता मिल सकती है और अगर अभी तक इधों ने MBA नहीं किया हुआ है उनको रस रसायन और अवसधी चिकित्सा से जुड़ा काम करना चाहिए उसमें उनको सफलता मिलेगी इसमें कोई दोराय नहीं है जैमा बिंद्यवास्णी सुदेश हमाय साथ जुड़ गई है गाज़ेबाद से उन से बात कर लेते हैं सुदेश आप अपना सवाल पूछ सकते हैं परनाम पंदी आपने बारे में पूछना जाती हूं मेरा जैनम है चबी जुलाइए निश्यकाटर निमाचल पर देश टाइम है राट के एक वज़ कर अपने बार में पूछना जाती हूं मेरा शरीर हमेशा सारे जोड़ों में दर्द घुटनों में दर्द और हमेशा शरीर में कोई ना कोई परिशानी चली रहती है गैस एसी डीटी सब बनती है मैं आपको बतारा चाहूंगा कि आपके रासी में ही इस समय मतलब की सनी गोचर कर रहा है आपको एसी डीटी और गैस की समस्या बहुत ज़्यादा है और यह आपका रोग नहीं है बलकि आपके मानसिक तनाव के कारण यह रोग आपको होता है मानसिक तनाव अगर आपका ठीक हो जाए एंजाइटी की अगर आपको दवा खालने किसी डाक्टर से परामर्ज करके तो आपको वादविकार से बुक्ती मिल जाएगी आप ज़रासा भी यह टेंसन लेती हैं उसी समय आपको यह प्राब्लम होती है इसको आप अपने मन में सोच के देखिए और टेंसन लीजिए और ना लीजिए कुछ परिशितियां आईसी होती हैं कि टेंसन हो ही जाता है तो ऐसे में मैं आपको बताना चाहूंगा एक तो किसी अच्छे डाक्टर से परामर्ज करके और सधी लेना चाहिए और दूसरी बात आपको रोज गाहित् करेंगी तो जल्दी से जल्दी आपके जीवन में सुख की अन्भूती होने लगेगी जय मादिन जवासनी तो कुंडली में बैठा सूर्य सिर्फ रोगी नहीं बनाता आपको बल्कि आपको स्वस्त भी बना सकता है इसके लिए आपको कौन से आसान और अच्यूक उपाय कर जैसे घर की पूरव दिसा के वास्तुदोस को खतम करिएगा घर की पूरव दिसा का वास्तुदोस यह है कि अगर घर की पूरव दिसा उची है घर की पूरव दिसा अगर उची है तो यह बहुत बड़ा वास्तुदोस है उत्तर और पूरव दिसा हर समय नीची होनी एक बात दूसरी बात श्रीहरी विश्णू या प्रभू स्रीराम या प्रभू स्रीकृष्ण की उपासना करना चाहिए और नित्य अस्नान करके सुर्योदय के समय सूर्य को तीन बार में जल देना चाहिए और रवीवार का ब्रत रखना चाहिए रवीवार को बिल्कुल सेंधार नमग भी नहीं खाना चाहिए आदित्य हिर्द इस्त्रोत, सूर्य इस्त्रोत, सूर्य अस्तवन, सूर्य आश्टक, सूर्य कवच, सूर्य मंत्र का जब और गायत्री मंत्र का जब या सूर्य के 108 ना मोका पाथ जरूर करना चाहिए सुबह सुरियोदय के समय बिस्तर छोड़ कर उठ जाएं और अस्दान करने की आदत डालें तांबे के गिलास में पानी पिएं, हर रवीवार को गाय को गुर और गेहुं खिलाएं रवीवार को किसी मंदिर में अपनी 56 अंसार तांबे का एक दिया दान करें समय समय पर घर में हरिवन्स पुराण की कथा कराएं हर रोज अस्दान करने के बाद गायत्री मंतर का जब जरूर करें यहां हरिवन्स पुराण का तातपर उन लोगों से है जिनके पंचम भाव में सूरिय किसी पापक ग्रह के साथ है और संतान प्राप्ती नहीं हो रही है तो ऐसे लोगों के लिए हरिवन्स पुराण रामबाण है यदि आप हरिवन्स पुराण को एक बार सोता से पुरा पढ़ जाईए और पढ़ करके उसे लाल कपड़े में लपेट करके एक सोने की अंगूठी के साथ किसी बैदिक ब्राहमण को रभिवार के दिन दान कर दीजिए तो निश्चित रूप से एक साल के अंदर आपके बंस का बिस्तार हो जाएगा ऐसा हमारे सास्त्रों की मानता है हर रोज योग और प्राणायाम करना चाहिए सूर्य नमस्कार भी करना चाहिए ओ माक्रशेन रजसा वर्तमानो निवे सयन्न मृतंग मृतंग चाहिरन एन सविता रथेन देवो जाति भुवना निपस्यन सूर्य का यह वाइदिक मंत्र अगर आप 31 दिनों में 31,000 कर लें तो निश्चित रूप से आपके चेहरे की कांती अलग दिखेगी जैमा बिन दिवास्ति तो पंडे जी आज हमारे दर्शकों को आपने सूरी से जुड़ी इतनी खास जानकारे थे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आज का विशह बहुत पसंद आया होगा कल फिर एक नए विशह और आपकी परिशानियों को दूर करने के लिए धेरो उपाय लेकर आएंगे हम पंडिश सुरेश पांडे जी के साथ तब तक काल चकर की पूरी टीम को दीजिए जासत देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहे हैं नीज 24 नमस्कार